यूट्यूब फैमिली कैसे हो आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज मैं किस टॉपिक में वीडियो लेकर आई हूँ वो लोग आप लोग थंबनेल देख के जाने के होंगे। फिर भी
फिर भी मैं आप लोगों को बता दूं कि आज का जो वीडियो है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, ख़ास तौर पे उन महिलाओं के लिए जो अभी अभी प्रेग्नेंट है। उनके मन में कहीं ना कहीं एक क्यूरियोसिटी उठती है ये जानने के लिए कि उनके पेट में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की। वैसे तो लिंग में भेदभाव करना कानूनी अपराध है। मेरा ये वीडियो या मेरा ये चैनल लिंग में भेदभाव करने के ऊपर बिल्कुल भी नहीं बना है। इस वीडियो के थ्रू मैं उन लेडीज़ के जिन्हें बहुत ज़्यादा जिज्ञासा उठती है ये जानने के लिए मुझे क्या होने वाला है, बेटा होने वाला, बेटी होने वाली, तो उनकी जिज्ञासा को कम कर सकूं, इसलिए ये वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रेगनेंसी के चार ऐसे सिम्टम्स जो अगर आपको प्रेगनेंसी में दिखाई पड़ रहे हैं, अगर हो रहे हैं तो आप सोच लीजिएगा कि आपको डेफिनेटली एक Baby Boy ही आपने कंसीव किया, Baby Boy ही होने वाला है। क्योंकि ये सिम्टम्स मैं आपसे वही शेयर कर रही हूँ जो मुझे भी हुए थे मेरे Baby Boy के टाइम पे। देखिए, बहुत टाइम से ओल्ड वाइफ्स चली आ रही हैं, जैसे घर की दादी नानी जो बड़ी बुज़ुर्ग होती हैं ना, उन्हें आ, मतलब वो देख के ही आइडिया लगा लेती हैं कि आपको Baby Boy होने वाला है या बेबी गर्ल होने वाली है। माँ बाप के लिए तो दोनों बच्चे ही बहुत ज़्यादा प्यारे होते हैं। अपने दोनों ही बच्चों से माँ बाप को तो बहुत ही ज़्यादा अटैचमेंट होती है। माँ की ममता तो ऐसी होती है, जैसे ही उसका बच्चा हाथ में आता है यानी कि उसकी गोद में आता है तो वो सब कुछ भूल जाती है। सिर्फ बच्चे और माँ का रिश्ता इतना ज़्यादा गाढ़ा होता है जिसे कोई भी नहीं तोड़ सकता। तो उसमें बॉय गर्ल में भेदभाव करेंगे तो बहुत ही गलत बात होती है ना ये। बट फिर भी घर के ओल्ड वाइफ्स जो ये देख के आइडिया लगा के बोल देते हैं कि आपको लड़का होने वाला है या लड़की होने वाली। तो आज के इस वीडियो में वीडियो के थ्रू आपसे चार ऐसे सिम्टम्स शेयर करने वाले हूँ जिसे देखकर बड़े बुज़ुर्ग बता देते थे और वो मुझे भी हुए थे और मेरे केस में बिल्कुल सही हुए थे। देखिए, पहला सिम्टम्स है पेट का शेप यानी कि babybump का जो आपका शेप होता है। देखिए, सबकी बॉडी अलग होती है तो सबके हार्मोन्स भी अलग होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि ज़रूरी नहीं होता है कि जो अगर किसी को Baby Boy के टाइम में जो symptoms थे वही symptoms अगर सेम आपको भी हैं तो आपको भी Baby Boy ही हो, ज़रूरी नहीं है। बट फिर भी ओल्ड वाइफ्स जो बहुत पहले से चली आ रही हैं वही मैं आपसे शेयर करूँगी। कईयों के साथ सटीक हो जाता है, कईयों के साथ सटीक नहीं बैठता है। तो तो इस वीडियो को आप सिर्फ और सिर्फ इंजॉयली लेना। अगर आपके केस में सटीक हो जाता है तो वेल एंड गुड है, और अगर आपके केस में सटीक नहीं बैठता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओल्ड वाइफ्स के मुताबिक बता रही हूँ कि लेडीज़ का जो पेट का आकार होता है वो अगर
चौड़ा है यानी कि चारों तरफ फैला हुआ है और ऊपर की ओर है तो बोलते हैं बेबी गर्ल होती है। और अगर, अगर आपने Baby Boy को कंसीव किया होगा तो आपके जो पेट का शेप होता है वो ज़्यादातर महिलाओं में देखा गया है कि बिल्कुल पॉइंटेड होता है, चारों तरफ से फैला नहीं होता, सामने की ओर होता है और नीचे साइड में होता है। तो मेरा तो सेवन एट मंथ के बाद में नीचे आया हुआ था, अदरवाइज़ ऊपर ही था। लेकिन हाँ, मेरा पहले के मुताबिक जैसे बेबी गर्ल के टाइम में मेरा पेट भी चौड़ा था, चारों तरफ से फैला हुआ था, और Baby Boy के टाइम में मेरा पेट बिल्कुल पॉइंटेड था, सामने की ओर था। तो ये मेरे केस में बिल्कुल सही बैठा हुआ है।
और सेकंड सिम्टम्स है हमारा एक्टिविटी, यानी कि प्रेगनेंसी के टाइम में अगर आप एक्टिव होते हो तो बोलते हैं अगर आपने Baby Boy को कंसीव किया है तो आप एक्टिव रहते हो, आपके अंदर आलस नहीं आता है, आप जैसे पहले काम काज करते हो एक्टिव रहते हो वैसे ही आप प्रेगनेंसी में भी रहते हो। और अगर आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया होता है तो आप बहुत ज़्यादा लेज़ी हो जाते हो, कुछ भी काम करने का मन नहीं करता है और आपको आपको नींद बहुत आती है और Baby Boy के टाइम में नींद नहीं आती है। तो मेरे केस में भी बिल्कुल सही बैठा है कि Baby Boy के टाइम में मैं काफ़ी एक्टिव थी। मैं वैष्णो देवी गई थी जब मेरा थर्ड या फोर्थ मंथ लग गया था, तब मैं वैष्णो देवी गई थी। मैं आराम से गई थी, उतनी चढ़ाई चढ़ के मैं पैदल ही गई थी। भैरव बाबा की चढ़ाई तो कितनी डिफ़िकल्ट है, मैं वहाँ भी आराम से गई थी, मुझे कुछ भी एक्स्ट्रा प्रॉब्लम नहीं थी और पूरी प्रेगनेंसी मैं एक्टिव ही रही हूँ। तो ये भी मेरे केस में बिल्कुल सही बैठा हुआ है। तो हमारा थर्ड सिम्टम्स है, मैं फेस का ग्लो की बात कर रही हूँ यहाँ पे। तो बोलते हैं बेबी गर्ल के टाइम में फेस का ग्लो चला जाता है। <laughs> बोलते हैं कि आपकी जो बेबी गर्ल होती है वो आपकी पूरी सुंदरता को ले लेती है और Baby Boy के टाइम में आपका फेस ग्लो करने लगता है। तो इसका रीज़न मेरे हिसाब से ये भी हो सकता है कि अगर आप अच्छा खा रहे हो प्रेगनेंसी में, हेल्दी खा रहे हो, हेल्दी पी रहे हो तो अच्छे से रेस्ट कर रहे हो तो आपका फेस ग्लो करेगा। और अगर जैसे कि स्टार्टिंग के दिनों में सबको प्रॉब्लम होती है, नोज़िया का प्रॉब्लम होता है, मॉर्निंग सिकनेस होता है, वॉमिटिंग्स की वजह से हम लोग ज़्यादा कुछ खा पी नहीं पाते, जिसकी वजह से वीक हो जाते हैं। और ऑब्वियस सी बात है जब आप वीक होंगे तो आपका फेस डल हो ही जाएगा। तो मेरे हिसाब से ये ये भी हो सकता है, लेकिन ओल्ड वाइफ्स जो कहते हैं वो मैं आपको बता रही हूँ कि Baby Boy के टाइम में फेस ग्लो करने लगता है। तो हाँ, मेरा भी फेस ग्लो ही कर रहा था, तो ये भी मेरे केस में बिल्कुल सही बैठा हुआ है। चौथा सिम्टम्स है हमारा हेयर का ग्रोथ। बोलते हैं जब अगर आपने Baby Boy को कंसीव किया तो आपके बाल काफ़ी बाउंसी, आपका हेयर ग्रोथ अच्छा हो जाएगा, शाइनी हो जाएगा। तो ये भी मेरे केस में बिल्कुल सही है कि मेरे बाल काफ़ी अच्छे हो गए थे। और बोलते हैं अगर आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया होता तो बाल मतलब हेयर फॉल होता है, शाइनी नहीं रहते, रफ रफ जैसे बाल हो जाते हैं, तो ये भी हो सकता है, मेरे केस में भी बिल्कुल सही बैठा हुआ है। तो ये चार सिम्टम्स थे जो मुझे खुद हुए थे, वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और ये सिम्टम्स बहुत सटीक हैं, जिन महिलाओं की प्रेगनेंसी के दौरान ये सिम्टम्स देखने को मिले हैं उनको Baby Boy हुआ है, तो इसलिए मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। और इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग मन ही मन में गलत भावना बिल्कुल मत लेके आइएगा। ये देखिए ओल्ड वाइफ्स हैं, ज़रूरी नहीं है कि सभी के केस में एक जैसा हो, सबके हार्मोन्स अलग होते हैं। हमारा सिर्फ यही है एक मकसद होना चाहिए कि हम प्रेगनेंसी के टाइम में हेल्दी खाएं, हेल्दी पिएं, हेल्दी लाइफस्टाइल रखें अपनी, इससे हमारे नॉर्मल डिलीवरी के भी चांसेस अधिक रहें। और जितना हो सके आप लोग घर का खाना खाएं, बाहर का खाना खाना अवॉइड करें। हो मानते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर में तो बहुत ही मन करता है चटपटा बाहर का खाना खाने का, घर का खाना बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। फिर भी आप कोशिश करिए घर पे ही हो सके जितना आप कर सकें बना के, जो भी खाने का मन करे आप घर पे बना के खाएं, बाहर का ना खाएं, क्योंकि बाहर के खाने में बहुत ज़्यादा जंक फूड होता है, मसालेदार होता है बाहर का खाना, जिससे आपको एसिडिटी और जलन की प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपके बच्चों को तो प्रॉब्लम होगी आपकी और आपको तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, तो इसलिए आप बाहर का खाना बिल्कुल अवॉइड करें और अच्छे से अपना ख्याल रखें, हेल्दी लाइफ स्टाइल जिएँ, जितना हो सके उतना हेल्दी रहें, हेल्दी खाएँ पिएँ। और I hope आप लोगों को ये मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ आप लोग इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम विज़िट किए हैं, अब अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर देना। और जिस टॉपिक पे भी आपको वीडियो चाहिए होगा तो आप लोग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताइएगा, मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आती रहूँगी। मिलते हैं नए किसी वीडियो के साथ में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा। I hope मैं भगवान जी से प्रेयर करूँगी कि जो भी मेरी प्रेग्नेंट महिलाएं जो भी मेरे वीडियो देख रही हैं उनकी विश को पूरा करें भगवान जी। जो भी वो चाहती हैं भगवान जी उनको वो दें। वो लड्डू गोपाल चाहती तो उन्हें लड्डू गोपाल मिले, वो राधा रानी एक प्यारी सी चाहती तो उन्हें राधा रानी मिले। तो मैं यही भगवान से प्रेयर करूँगी। आप लोग अपना ख्याल रखें।